उधारन सत्रा धारा के बहाओ की दिशा एवं विपरीत दिशा में नाओ की चाल ग्याद कीजिए हल माना धारा के बहाओ की दिशा में नाओ की चाल बराबर एक्स किलो मीटर एक्स किलो मीटर जी एक्स किलो मीटर प्रति घंट तथा धारा के बहाओ की विपरीत दिशा में नाओ की चाल बराबर वाए किलो मीटर प्रति घंटा बहाओ की दिशा में चंवालिस किलो मीटर की दूरी की दूरी तै करने में लगा समय बराबर दूरी बटा चाल अब हमारे पास दूरी जो है वो दी है चंवालिस और चाल जो है हमारी एकस किलो मीटर है तो चंवालिस बटा एकस घंटे जो है बहाओ की दिशा में चंवालिस किलो मीटर की दूरी तै करने पर लगा समय दूरी चंवालिस दिया है और चाल जो है हमने एकस किलो मीटर प्रति घंटा धारा के बहाओ की दिशा में माना है तो 44 बटा एक्स घंटे आगे हमारे पास बहाओ के विपरीत दिशा बहाओ की विपरीत दिशा में दिशा में तीस किलो मीटर की दूरी की दूरी तै करने पर तै करने में लगा समय बराबर तीस किलो मीटर है हमारी दूरी और बटा समय हमारा बहाओ की विपरीत दिशा में हमने इसको माना था वाई तो तीस बटा वाई घंटे इसी लिए प्रश्न अनुसार धारा के बहाओ की दिशा में दिशा वा उसके विपरीत दिशा दिशा में दूरी तै करने पर करने में लगा समय बराबर दस घंटे इसी लिए चम्वालीस बटा एक्स ये पहली इस्तिति जो बहाओ की दिशा में चम्वालीस किलोमेटर की दूरी तै करने पर लगा समय चम्वालीस बटा एक्स घंटे उसी तरह से बहाओ की विपरीत दिशा में तीस किलोमेटर की दूरी तै करने पर लगा समय तीस बटा वाय है तो तीस बटा वाय बराबर दस इसे हम समी करण एक मानेंगे आगे देखते हैं चूकि बहाओ की दिशा में में 55 किलोमेटर तथा विपरीत दिशा में विपरीत दिशा में 40 किलोमेटर की दूरी तै करने में तै करने में लगा समय बराबर 13 घंटे इसलिए 55 बटा एक्स धन 40 बटा वाय बराबर 13 इसे हम समी करण दो मानेंगे अब समी करण एक और दो में एक बटा एक्स बराबर हम मानेंगे यू और एक बटा एक के स्थान पर हम यू लेंगे और एक बटा वाय के स्थान पर हम वी रखने पर हमें दो समी करण तीन वा चार चार मिलते हैं अब समी करण एक में एक बटा एक के स्थान पर हम यू रखेंगे तो हमें क्या प्राप्त होंगा तो चम्वालिस यू धन तीस वी एक बटा वाय के स्थान पर हमने वी रखा तो तीस वी बराबर दस अब यहां पर चम्वालिस यू धन तीस वी में हम दो का उभहनिश निकालेंगे तो यह हो जाएगा बाइस यू धन पंदरा वी बराबर जो उभेनिष्ठ हमारा दो निकला उसको हम दो से भाग करें पक्षांतर करने पर तो हमें पांच प्राप्त होंगा तो बाइस यू धन पंद्रा वी बराबर पांच इसे हम समीकरण तीन लेंगे तथा समीकरण दो में एक बटा एक से स्थान पर यू रखने पर हमें प्राप्त होंगा पचपन यू धन चालीस बटा वाय में एक बटा वाय के स्थान पर वी रखने पर हमें प्राप्त होंगा चालीस वी बराबर तेरा इसे हम समीकरण चार नाम देंगे समीकरण 3 में समीकरण 3 में समीकरण 3 में 55 यहां समीकरण 4 में U का गुणांग 55 है तो समीकरण 3 में 55 वा समीकरण 4 में समीकरण 3 का गुणांग 22 से गुणा करने पर समीकरण तीन में हम यहां पच्छपन वा यहां पर पच्छपन से गुणा करेंगे समीकरण तीन में दाया और बाया पक्ष में वा समीकरण चार में समीकरण चार में दोनों पक्ष में हम समीकरण तीन का जो यू का गुणा बाइस है उससे गुणा करेंगे तो चार में बाइस का गुणा करके घटाने पर दिखिए क्या घटाने पर हमें क्या प्राप्त होंगा हमें प्राप्त होंगा समीकरण तीन में हम दोनों पक्ष में जब पच्छपन से गुणा करेंगे क्योंकि यू का गुणांग पच्छपन है तो समीकरण तीन में पच्छपन का गुणांग हम करेंगे तो पच्छपन को पंदा से गुणा करेंगे तो 825 V बराबर पचपन को जब हम गुणा करेंगे 5 से तो हमें प्राप्त होंगा 275 कृ उसी तरह से समीकरन चार पर चार पर थोनओ पक्षों में जब हम 22 का गुणा करेंगे जो की समीकरन 3क use का है तो 22 से गुणा पुना हमें 1210 यू प्राप्त होंगा, धन 22 को 40 से गुणा करेंगे तो हमें 880 वी प्राप्त होंगा, और उसी तरह से जब हम इसको 22 से गुणा करेंगे, 13 को तो हमें 206 प्राप्त होंगा, अब इसे घटाना है हमें, तो घटाने के लिए हम चिन का विपरीत चिन लगाते हैं, धन का रिन फिर धन का रिन और धन की जगा रिन तो 1210 U ये आपका शूनी प्राप्त होंगा और 825 V में से रिन 880 V को हम घटाएंगे तो हमें रिन 55 V बराबर 275 रिन 286 बराबर रिन 11 प्राप्त होता है आगे देखते हैं हमने प्राप्त किया था रिन 55 V बराबर रिन 11 या V बराबर रिन 55 का पक्षानता करेंगे तो रिन 11 बटा रिन 55 या V बराबर अन्शवर हर में रिन एक या जब हम गुणा करेंगे तो हमें प्राप्त होंगा ज्यारा बटा 55 और प्राप्त को जब 11 कम ज्यारा काटेंगे और ज्यारा पंच प्राप्त होंगा एक बटा 5 इसलिए इसलिए y कमान क्योंकि y कमान जो था वह एक बटा वी था तो y कमान इसलिए y कमान पांच हो जाएंगा इसका वित्करम हो जाएंगा तो यह y कमान हमें 5 प्राप्त भौपत हुआ अब वी कमान धन वी का मान समीकरण तीन में रखने पर रखने पर तीन पर रखने पर देखिए हमारे पास समीकरण में हम 22 यू रखे धन हमारे पास क्या था तो पांच वी पंदरा 22 यू धन पंदरा वी बराबर 5 था हमारे पास तो हम क्या करेंगे यहां पे 22 यू धन पंदरा और वी के स्थान पे एक बाटा पांच बराबर पांच या या 22 U धन 5 एकम 5 तिया 15 तो धन 3 बराबर 5 या 22 U बराबर धन 3 का पक्षांतर करेंगे तो रिन 3 तो 5 रिन 3 बराबर 2 या U बराबर 2 बटा 22 और 2 और 22 को 2 से हम काटेंगे 2 एकम 2 2 ग्यारम या 2 एकम 2 2 एकम 2 तो हमें प्राप्त होंगा 1 बटा 11 तो इस तरह से X का मान हमें प्राप्त हुआ इसका क्योंकि हमने एक बटा u को x माना था तो x का मान जो है इसका व्यूत्क्रम हो जाएगा x बराबर 11 इसलिए हमें प्राप्त होता है x बराबर 11 तो इस तरह से हमने निकाला x बराबर 11 और y बराबर 5 तो अतहा अतहा धारा के बहाव बहाव की दिशा में नाव की चाल बराबर हमने x किलोमेटर प्रती घंटा माना था तो ये हो जाएगा चाल बराबर धारा के बहाव की दिशा में नाव की चाल बराबर ग्यारा किलोमेटर किलोमेटर प्रती घंटा एवं धारा के बहाव की बहाव की विपरीद दिशा विपरीद दिशा में नाव की चाल की चाल बराबर पांच किलोमेटर वाय का मान क्यूंकि हमने पांच निकला है और हमने धारा के बहाव में विपरीद दिशा में नाव की चाल जो है वो माना था वाय किलोमेटर प्रती घंटा इस तरह से यह इस प्रश्ण का हल है सोचें वर चर्चा करें दिये गए समी करण निकाए दो एकस धन पांच वाय बराबर एक दो एकस धन तीन वाय बराबर तीन को विभिन समूहों में बढ़ कर अलग अलग विधियों से हल करें प्राब्तमानों पर चर्चा करें कि क्या प्रत्यक विधि से प्राब्तमान समान है